नमबर तेईस, विश्व की प्रमुख जल संधियां प्रश्ण एक, निमलिखित में से कौन सी जल संधी अंतर राश्ट्रिय तिथी रेखा के समानांतर इस्थित है A. पनामा जल संधी, B. स्वेज जल संधी, C. डोवर जल संधी, D. बेरिंग जल संधी उत्तर है, D. बेरिंग जल संधी प्रश्ण दो, विश्व की सबसे चौड़ी जल संधी निमलिखित में से कौन सी है A. डेविस जल संधी, B. बेरिंग जल संधी, C. जिब्राल्टर जल संधी, D. बास पोरस जल संधी उत्तर है, A. डेविस जल संधी प्रश्न तीन, बेरिंग जलसंधी किन दो इस्थलभागों को अलग करता है A. भारत और मलेशिया, B. मलेशिया और मोजांबिक, C. यूरोप और अफ्रीका, D. एशिया और उत्तर अमेरिका उत्तर है, D. एशिया और उत्तर अमेरिका प्रश्न चार, हारमुज जलसंधी किन दो देशों को अलग करती है? A. बहरीन एवं कतर B. इरान एवं UAE C. उमान एवं UAE D. इरान एवं उमान उत्तर है D. इरान एवं उमान प्रश्न पाच उस्ट्रेलिया एवं पापुआ नियोगिनी को कौन अलग करता है? A. टॉरस जलसंधी B. बॉस जलसंधी C. फोवेक्स जलसंधी D. कुक जलसंधी उत्तर है A. टॉरस जलसंधी प्रश्न चे पाक जलसंधी किन दो देशों को अलग करती है? A. भारत एवं पाकिस्तान को B. भारत एवं म्यानमार को C. भारत एवं श्रीलंका को D. पाकिस्तान एवं इरान को उत्तर है A. भारत एवं पाकिस्तान को प्रश्न साथ बेरिंग जल डमरूमध्य अलग करता है A. आर्क्टिक महसागर को प्रशांत महसागर से B. अट्लांटिक महसागर को हिंद महसागर से C. अट्लांटिक महसागर को प्रशांत महसागर से D. प्रशांत महसागर को हिंद महसागर से उत्तर है ए आर्क्टिक महासागर को प्रशांत महासागर से प्रश्ण आठ मलक्का जल संधी किन दो सागरों को सैयुक्त करती है A. अंडमान सागर तथा दक्षिनी चीन सागर B. जावा सागर तथा सेली बीस सागर C. मारमारा सागर तथा एजियन सागर D. जावा सागर तथा जापान सागर उत्तर है A. अंडमान सागर तथा दक्षिनी चीन सागर प्रश्ण 9. भूमादी सागर एवं अट्लांटिक महासागर को जोडने वाली जलसंदी है A. डेविस जलसंदी, B. जिब्राल्टर जलसंदी, C. मैसिन्ना जलसंदी, D. बोनिफैसियो जलसंदी उत्तर है B. जिब्राल्टा जलसंदी प्रिष्ट 305 प्रश्ण 10. जाफना प्रायदीप तथा श्री लंका की मुख्य भूमी को जोडने वाला पास है A. डंकन पास, B. एलिफैंटा पास, C. दस डिग्री चैनल, D. अलबर्टा पास, उत्तर है B. एलिफैंटा पास प्रश्ण 11. जल्ड अमरुमध्य कहलाता है A. दो सागरों को मिलाने वाली सक्री जल्धारा, B. दो समुद्रों के बीच पतली सक्री भूमी पट्टी, C. समुद्र एवं इस्थल का मिलन इस्थल, D. इन में से कोई नहीं उत्तर है A. दो सागरों को मिलाने वाली सक्री जलधारा प्रश्न बारा मेड़ागासकर एवं अफ्रीकी मुख्य भूमी के बीच इस्थित है A. गिनी की खाड़ी B. जिब्राल्टर जलसंधी C. मौजांबिक चैनल D. बेरिंग जलसंधी उत्तर है C. मौजांबिक चैनल प्रश्न तेरा कौन सी जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से प्रथक करती है A. बासपोरस B. जिब्राल्टर C. डोवर D. बेरिंग उत्तर है B. जिब्राल्टर प्रश्न चोदा मलक का जल डमरूमध्य मिलाता है A. अट्लांटिक को भूमध्य सागर से B. पर्शियन को हिंद महासागर से C. प्रशांत को हिंद महासागर से D. अट्लांटिक को प्रशांत महासागर से उत्तर है C. प्रशांत को हिंद महासागर से प्रश्न पंद्रा बाब अलमंडव जलसंधी निमलिखित में से किन दो सागरों को जोडती है A. लाल सागर एवं उमान की खाड़ी B. फारस की खाड़ी एवं उमान की खाड़ी C. लाल सागर एवं अदन की खाड़ी D. उमान की खाड़ी एवं अदन की खाड़ी उत्तर है C. लाल सागर एवं अदन की खाड़ी प्रश्न सोला हारमुजल संधी निमलिखित में से किन दो खाड़ियों को आपस में जोड़ती है A. फारस की खाड़ी तथा उमान की खाड़ी B. उमान की खाड़ी तथा मसीरा की खाड़ी C. मसीरा की खाड़ी तथा आदन की खाड़ी D. आदन की खाड़ी तथा उमान की खाड़ी उत्तर है A. फारस की खाड़ी तथा उमान की खाड़ी प्रश्न सत्रा जिब्राल्टर जलसंधी किन दो देशों को एक दूसरे से अलग करती है प्रश्ण 18. इंग्लिश चैनल इस्थित है उत्तर है एंग्लेंड एवं फ्रांस के बीच प्रश्ण 19. दस डिग्री चैनल प्रथक करता है प्रश्ण 20. सुमेलित कीजिए सूची 1. जलसंधिया सूची 2. अलग किये जाने वाले भूभाग उत्तर है बेरिंग जलसंधिका, अलास्का और रूस, डोवर जलसंधिका, ब्रिटेन और फ्रांस, जिब्राल्टर जलसंधिका, इस्पेन और उत्तरी, अफ्रीका, पाक जलसंधिका, भारत और श्रीलंका प्रश्न 21. सूची 1 को सूची 2 के साथ सुमेलित कीजिये, तथा नीचे दिये गए कूट से सही उत्तर चुनिये सूची 1 जल संयोजक, A. बेरिंग जलसंधि, B. पाक जलसंधि, C. जिब्राल्टर जलसंधि, D. मलक्का जलसंधि सूची 2 इस्थिती प्रश्न 22. ग्रेट चैनल प्रथक करता है A. श्रीलंका को भारत से, B. लक्षद्वीप को माल्द्वीप से, C. ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से, D. ग्रेट निकोबार को जावा से, उत्तर है C. ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से,